हेलो दोस्तों, आप सारे व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत है आपके trustworthy channel study for civil services में। आज के वीडियो में डिस्कशन होगा बिहार एसआई मेंस के बारे में। बिहार एसआई मेंस में हम अपने जीएस पेपर के लिए हिंदी आपका ऑप्शनल पेपर है, उसके लिए क्या स्ट्रेटजी रख सकते हैं जिससे आप इसको क्वालिफाई कर सकें और मेरिट में ला करके आप फिजिकल में सिलेक्ट हो सकें। तो इसमें मोस्ट रेलिवेंट मटेरियल के बारे में बात करेंगे, हमारे पास क्या क्या सोर्सेस उपलब्ध हैं, study for civil services आपको क्या दे रहा है, या फिर आप खुद से कैसे घर बैठे तैयारी कर सकते हैं बिना किसी का पेड बैच खरीदे या फिर बिना किसी चक्करों में पड़े आप आसानी से रेलिवेंट मटेरियल से कैसे तैयारी कर सकते हैं। बिहार एसआई मेंस के प्रीवियस ईयर रिकॉर्ड पर आधारित ये हमारा एनालिसिस का वीडियो है, इसको मैं ला रहा हूँ आपके सामने। Study for civil services के जितने भी सब्सक्राइबर बीपीएससी की तैयारी करते हैं, बीएसएससी की तैयारी करते हैं, बिहार एसआई मेंस की तैयारी करते हैं, बिहार से रिलेटेड जितनी परीक्षाओं की तैयारी करते हैं, वो हमारा ये वाला अपडेट का ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा। इसमें सारी अपडेट्स आपको मिलती हैं, कोई एडवर्टीजमेंट या खरीदने का लिंक हम लोग इसमें नहीं डालते हैं। आप लोग इसमें हमारे नोटिफिकेशंस ले सकते हैं, कोई नई जॉब वैकेंसी आती है उसका नोटिफिकेशन, बिहार एसआई मेंस की डेट आएगी सबसे पहले आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवाई जाएगी। आप इसको ज़रूर से ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। इस ग्रुप को ज्वाइन करने के बाद यहाँ पर स्ट्रैटेजी के बारे में बात कर लेते हैं, सब्जेक्ट वाइज चलेंगे। पहले ऑफिशियल सिलेबस को देख लेते हैं है क्या। मुख्य परीक्षा में सम्मिलित होने का अवसर यहाँ पर दिया जाएगा जो प्रारंभिक परीक्षा में क्वालिफाई हो चुके हैं। 200 अंकों का पेपर होगा, दो पेपर होंगे, ध्यान रखिएगा, दो दो घंटे के अलग अलग दो पेपर होंगे, दो अलग अलग शिफ्ट में। दो घंटे का पेपर जीएस का है जिसमें 100 प्रश्न होंगे, ठीक है। उसके अलावा सामान्य हिंदी का है, उसमें केवल आपको 30 मार्क्स लाने हैं, उसका मेरिट से कोई भी मतलब नहीं है, साफ साफ लिखा हुआ है। 30 प्रतिशत अंक प्राप्त करना आपको अनिवार्य है सामान्य हिंदी के पेपर में। विषय क्या क्या लिए गए हैं, द्वितीय प्रश्न पत्र जो सामान्य अध्ययन यानी जीएस का होगा उसमें सामान्य विज्ञान, नागरिक शास्त्र, भारतीय इतिहास, भारतीय भूगोल, गणित, मानसिक योग्यता जांच से संबंधित प्रश्न होंगे और पूर्णांक 200 होगा और कुल प्रश्नों की संख्या 100 होगी, ठीक है। तो अब प्रीवियस ईयर के आधार पर आप कैसे कैसे अपने सब्जेक्ट तैयार कर सकते हैं इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। अच्छा, एक बात याद रखिएगा, यहाँ पर प्रत्येक गलत उत्तर पर ही निगेटिव मार्किंग भी है, तो इसमें हमको थोड़ा और सावधानी बरतनी है। एक प्रति आयोग के पास सुरक्षित रखी जाएगी, अगर दो के अंक सेम हो जाते हैं तो आयु की गणना की जाएगी फिजिकल में लेने के लिए। देखिए, अगर आप बिहार में परीक्षा दे रहे हैं तो वहाँ पर जब भी सामान्य अध्ययन पूछते हैं, बिहार का मतलब इतिहास का काफ़ी वेटेज होता है। भारत का इतिहास यहाँ पर आता है, लगभग 20 प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। इतिहास के बहुत बड़ा सेक्शन है, वन बाई फिफ्थ है, आप समझ सकते हैं। इसमें करीब 10 प्रश्न होते हैं आपके प्राचीन भारत और मध्यकालीन भारत से, और 10 प्रश्न होते हैं आपके आधुनिक भारत के इतिहास से, ठीक है। तो यहाँ पर क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, इतिहास तो बहुत बड़ा है, बहुत सारी बुक्स हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, क्या क्या यहाँ पर कर सकते हैं। देखिए, इतिहास को आप टुकड़ों में तोड़ लीजिए। आपको सबसे पहले प्राचीन पढ़िए, फिर मध्यकालीन भारत का इतिहास पढ़िए और फिर जा कर के आप आधुनिक भारत का इतिहास पढ़िए।
यही स्ट्रैटेजी यहाँ पर होनी चाहिए। तो सबसे पहले यहाँ पर विषय की बात कर लेते हैं, study for civil services का क्या अवेलेबल है उसके बारे में। तो प्राचीन भारत में आपको तथ्यों पर ध्यान केंद्रित करना है, ठीक है। सारी क्रोनोलॉजी नहीं याद की जा सकती है, सारी वंशावलियाँ आप भी नहीं याद कर सकते, मैं भी नहीं। मुख्यतः सामाजिक परिस्थितियों पर आधारित जो है सवाल आते हैं कि बताइए हड़प्पा में आपको क्या मिला है, वहाँ की सोसाइटी कैसी थी, अर्बन है, आपको नालियाँ वहाँ पर कैसी मिली हैं, अर्थव्यवस्था क्या थी, क्या कॉइन काहे के बने हुए थे, ट्रेड किससे किससे होता था। यही चीज़ें आप आगे लेते हुए चले जाइए। जो मैंने पैरामीटर्स बताए, ट्रेड, सामाजिक स्थितियाँ, ठीक है, और ये सब जो है गुप्तकालीन में कैसा था, मौर्य वंश में कैसा था, ठीक है। कुछ महत्वपूर्ण शासकों के कारनामे या फिर कार्यक्रम आपको ध्यान में रखने हैं, किसने जो है सेतु बनवाया, किसने जो है अपना इंस्क्रिप्शन बनवाया, कुछ इंस्क्रिप्शन होते हैं उनसे रिलेटेड आपके शासक होते हैं, ये सब करना है। मध्यकालीन भारत में सेम टू सेम यही करना है, आपको सामाजिक स्थितियों पर ध्यान देना है, सल्तनत का कौन सा शासक जो है आपको नहर बनवा के दे रहा है, कौन सा शासक जो है आपका एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज खुलवा रहा है, फिरोज शाह तुगलक, किसने जो है जजिया लगाया, किसने जजिया कर हटा दिया, ठीक है, किसने क्या उपाधि प्राप्त की, यही सब पे है। हमेशा क्वेश्चन आए, आप जाके प्रीवियस ईयर देख लीजिएगा। टर्मिनोलॉजी की बात करनी है, टर्मिनोलॉजी कभी-कभी आ जाती है इसमें, एक दो क्वेश्चन जरूर होंगे इससे। प्राचीन भारत की टर्मिनोलॉजी पूछ सकते हैं और मध्यकालीन की आपसे पूछते हैं कि बताइए इस तथ्य का मतलब क्या होता है, इस टर्म का क्या मतलब होता है, ऐसा सवाल बनता है। तो इस तरह के सवालों के लिए हमने एक वीडियो बनाया था आपका 45 मिनट का, उसमें सारे तथ्यों को लगभग कवर कर लिया गया है, उससे बाहर नहीं आता है। Study for civil services history terms आप लिखेंगे यूट्यूब में, हमारे कुछ कई सारे वीडियो सामने आएंगे। ये है वो इतिहास का वीडियो जिसमें सारे तथ्य बताए गए हैं कि मतलब क्या किस चीज़ का मतलब होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर वीडियो चल रहा है, यहाँ पर आपको सब बताया गया है कि खुद कष्ट क्या होता है, आपको कुलकर्णी मराठा साम्राज्य में क्या होता है, महजार क्या होता है मुगल काल में, मीर सदर क्या होता है, रैयत कौन होते हैं, और जो है आपका बाकी सारी चीज़ें भी हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। सारे टर्म्स हमने कवर कर लिए हैं। एडमिनिस्ट्रेशन में जो है नागरम कौन होता था, बारीद कौन होता था, जो है मंडप, जो ये कला से संबंधित एक दो टर्म है, तो इसको पूरा कवर कर लिया गया है। इसको आप देख लेंगे, एक दो क्वेश्चन डन है यहाँ से। अभी हमने बात की कि हमको जो है टर्म्स पर जाना है, फैक्ट पर जाना है, इतिहास को समग्र तरीके से आप bihar si mains purpose से कैसे क्लियर करेंगे। ये वीडियो है इतिहास संपूर्ण वन लाइनर जी के पापा video study for civil services का, ये आपका सत्रह घंटे का है। अगर आपने इसको कंप्लीट कर लिया, वैसे इसमें जो है आधुनिक भी है, आधुनिक मैं अभी अलग रिकमेंड करूंगा। सत्रह घंटे में से करीब जो है आठ नौ घंटे में आपका खत्म हो जा रहा है यहाँ पर आपका प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत। ये जो वीडियो जो है सेम टू सेम इंग्लिश में भी है, हिंदी में भी है, आप इसको अलग-अलग कर सकते हैं अपनी भाषा के हिसाब से। इतना आपने कर लिया, आपके मैक्सिमम क्वेश्चन हो जाएंगे दस जो आपके प्राचीन और मध्यकालीन भारत से आने, आठ तो आप डेफिनेटली कर ही लेंगे यहाँ से। तो इतिहास में हमने प्राचीन मध्यकालीन आपको बता दिया। अब यहाँ पर जो आधुनिक भारत है इस पर काफ़ी ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, दस क्वेश्चन डायरेक्टली आने हैं।
इसमें जो मेजर आपको देखने को मिलता है लगभग हर एग्जाम में, ना सिर्फ बिहार एसआई में, कि आपको अखबार, पुस्तिकाएं, मैगजीन जो आपके स्पेक्ट्रम की बुक पे आखिरी में अपेंडिक्सेस और एनेक्सचर जो दिया हुआ है उससे रिलेटेड राष्ट्रीय संगठन, अंतर्राष्ट्रीय संगठन जो है भारतीयों ने कहीं खोले, लाला लाजपत राय जी ने कहीं पर खोल दिया संगठन, क्षेत्रीय संगठन हो गए आपके, अजीत सिंह ने जो खोला, अजीत सिंह ने जो पत्रिका चलाई, क्रांतिकारी संगठन, अनुशीलन समिति जो तीन चार तरह की हैं, ढाका अनुशीलन समिति जो है पुलिनदास ने खोली थी, इन सबसे आते रहते सवाल। इनसे बहुत फैक्चुअल सवाल आते हैं, ये नहीं आपसे पूरा पूछेगा कि बताइए कि पुलिनदास के जो है ढक्का अनुशीलन समिति का क्या उद्देश्य था, ऐसा कुछ नहीं आएगा। आपसे ढक्का अनुशीलन समिति के संस्थापक का नाम पूछेंगे, ठीक है। गांधी जी के आगमन के बाद ये क्रोनोलॉजी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपसे इस तरीके का तथ्य आ सकता है, बताइए ये चीज़ कब हुई थी, जो है क्रोनोलॉजी में लगाने को भी आ सकता है, ठीक है। वैसे तो रेयर है, लेकिन ये जो है आपको पूरा याद होना चाहिए। गांधी जी जब साउथ अफ्रीका से लौटे थे और गवर्नमेंट ऑफ मतलब ये इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट जब पारित हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस का, तो उसके बीच जो भी वायसरॉय बने हैं, जो भी एक्ट आए हैं, उनका रेलिवेंस क्या है, वो आपको तथ्यात्मक तौर पर पढ़ना है, ठीक है। विश्लेषणात्मक नहीं जाना है आपको, तथ्यात्मक जाना है। आपको डेट्स पता होनी चाहिए, आपको कम से कम ये टाइमलाइन पता होनी चाहिए कि भाई रोलेट सत्याग्रह कब हुआ, चंपारण सत्याग्रह कब हुआ, बारदोली कब हुआ, ये सब चीज़ें। प्रमुख अधिनियम, उनसे संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य जो हैं ये याद रखिएगा आप, किस कौन सा अधिनियम किस वाइसरॉय के समय में आया था, किस गवर्नर जनरल के काल में आया था, ये सब आता है। कांग्रेस के पहला अधिवेशन, आखिरी अधिवेशन, कांग्रेस के अधिवेशन में विदेशी अध्यक्ष कौन रहा, सबसे पहली महिला अध्यक्ष कौन रही, ये अधिवेशन जो है बिहार में कब कब हुए, इन सबसे संबंधित आपसे तथ्य पूछे जाएंगे। तो इसके लिए क्या करना है, study for civil services का अगर आप ये स्पेक्ट्रम वाला पापा वीडियो देख लेंगे ना, तो यकीन मानिए जो है आप इसमें बहुत अच्छा स्कोर कर लेंगे। इसमें पूरी क्रोनोलॉजी सहित सब कुछ एक्सप्लेन किया गया है। थोड़ा सा आप इसको स्पीड बढ़ाकर देख सकते हैं वन पॉइंट फाइव एक्स में। अगर चाहें तो बुक बुक से ही पढ़ लें। बुक्स पे जो स्पेक्ट्रम की बुक, बुक आती है राजीव अहीर जी की स्पेक्ट्रम पब्लिकेशन में, उसमें लास्ट में जो एनेक्सचर और अपेंडिक्सेस दी हुई हैं उसको देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। काफ़ी सारे क्वेश्चन उसी से आपको देखने को मिल जाते हैं। भारतीय राज व्यवस्था के बारे में बात करें तो इससे पंद्रह तक प्रश्न आ जाते हैं। सबसे सरल वाले यही होते हैं क्योंकि इसमें वन लाइनर फैक्ट पूछे जाते हैं। आपसे पूछ लेगा कि बताइए इनको कौन जो है निलंबित करता है, गवर्नर जो है क्या आ, लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को हटा सकता है, राष्ट्रपति हटाते हैं कि नियुक्त करते हैं, आयु क्या होती है राष्ट्रपति की, राष्ट्रपति के इलेक्शन में खड़े होने के लिए, एमएलए बनने के लिए आयु क्या होती है, पंचायती राज में जो है जो है कितने सदस्य होते हैं, कैसे इनरोलमेंट होते हैं, ये सब मतलब बहुत तथ्यात्मक तरह की चीज़ें पूछी जाती है। आप प्रीवियस ईयर देख लीजिएगा। लेकिन यहाँ पर पेंच ये है कि तथ्य काफ़ी सारे होते हैं, ठीक है, तो आपको समग्र रूप से इसको कवर करने की जरूरत है। पार्लियामेंट चैप्टर जरूर पढ़ लीजिएगा, इससे क्वेश्चन आता है। study for civil services में पार्लियामेंट के वीडियोस पड़े हुए हैं, अगर आपके पास एम लक्ष्मीकांत है तो उससे पढ़ लीजिएगा। मतलब पार्लियामेंट एक बार थोड़ा डीप एनालिसिस चाहिए उसमें, उसमें जो टर्म्स होते हैं, गणपूर्ति कितने में सदस्यों में होती है, वन बाई टेंथ में होती है, ये सब पूछ लिया जाता है।
महत्वपूर्ण टॉपिक है आपका, जैसे प्रियम्बल है, मूल अधिकार है, डीपीएसपी है, इस पर तो इंडिविजुअली वीडियो भी है, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि इसको समग्र रूप से कवर करने के लिए हमारे ये वीडियो हैं। ये जो है आपका इंग्लिश में है, वन लाइनर पॉलिटी जी के, और ये पापा वीडियो हिंदी में है। इसमें एस के त्रिपाठी सर ने बहुत अच्छी तरीके से बहुत कम समय में बहुत सारे तथ्यों को यहाँ पर प्रेजेंट कर दिया है। अगर आपने ये वीडियोस देख ली तो यकीन मानिए आप पंद्रह तक भी जा सकते हैं, सही कर सकते हैं अच्छे से आपने इसको समग्र रूप से पढ़ लिया तो, और सारे फैक्ट अगर आपको एग्जाम में याद रह गए तो आप इसमें पंद्रह में पंद्रह पूरे स्कोर कर सकते हैं। बुक्स की अगर बात करें तो आप कोई भी कंपाइलेशन ले सकते हैं जिसमें फैक्ट दिए हों और सारे फैक्ट सही हों, ठीक है। लिस्टिंग होती है इसमें कि कौन कौन से हमने संविधान के प्रोविजन दूसरे संविधान से लिए हैं। संविधान सभा बनी थी तो अलग अलग उसमें समितियों के अध्यक्ष कौन हुआ करते थे, संवैधानिक निकाय, असम जो गैर संवैधानिक निकाय हैं, स्टैट्यूटरी बॉडी है, नॉन स्टैट्यूटरी बॉडीज हैं, पंचायती राज से संबंधित जरूर क्वेश्चन आएगा, संविधानेतर निकाय कौन से हैं, नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं, कौन नियुक्त करता है इनको, उपाध्यक्ष कौन होते हैं, नीति आयोग क्या है, एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल है, स्टैट्यूटरी है, थिंक टैंक है। तो तथ्यात्मक आपको विश्लेषण करना है, मेरी बात आप समझ चुके होंगे। तो ये बात हो गई राज्य व्यवस्था की। भूगोल की अगर हम बात कर लें तो इस पर पंद्रह क्वेश्चन होते हैं। इसको पढ़ना काफ़ी आसान है क्योंकि भारत के भूगोल पर इनका फोकस रहता है ज़्यादा, ठीक है। एनसीईआरटी नाइन से इलेवेंथ में काफ़ी सारा जो भारत वाले चैप्टर दिए हुए हैं उनको अगर आपने पढ़ लिया तो आप कर लेंगे उसको, ठीक है। Study for civil services में मतलब आप ये समझिए कि जो पेड में लोग देते हैं ना, उससे भी बढ़िया कंटेंट हमने फ्री में वीडियो फॉर्म में डाल रखा है। सिक्स से इलेवन तक हमने पूरा विस्तृत तरीके से इसको कवर किया है। जो लोग भी इसको देखेंगे वो अपने कम से कम बारह तेरह क्वेश्चन यहाँ से सही कर लेंगे, ठीक है। सिक्स से ट्वेल्थ हमने किया, आपको खाली नाइन्थ से इलेवेंथ वाली प्लेलिस्ट में से चैप्टर ढूंढने हैं, उसमें इंडिया वाला करना है। इंडिया के जो फिजिकल फीचर्स हैं, जो नाइन्थ वाला एक इंपॉर्टेंट चैप्टर मैप वाला, वो बहुत ज़रूरी है, जिसमें हिमालय है, जिसमें पेनिनसुलर प्लेट्यू डिस्कस करा गया है, जिसमें हमारे भारत के मैदान और मतलब सब कुछ उसमें लैंडफॉर्म्स जो डिस्कस करें हैं वो वाला चैप्टर ज़रूरी है। उसमें भू आकृतिक प्रदेश, भूगर्भिक संरचना, ठीक है, अपवाह तंत्र भारत का, कृषि, खनिज संसाधन भारत के उद्योग, शक्ति के संसाधन, ये जो है मिसलेनियस में भी आ जाते हैं। ये भारत का उद्योग और शक्ति संसाधन, ये चाहे तो आप इकोनॉमी में डाल लें, चाहे तो भूगोल में इंक्लूड करें लें। बाकी भूगोल से मैप आधारित प्रश्न आता है कि कौन सा पठार जो है कहाँ पर है, ये ज़्यादातर प्रीवियस ईयर का ही उठा लेते हैं। घास का मैदान, स्टेपी, सवाना, पंपास, डाउन्स, ये सब बिल्कुल जबान पे रटा होना चाहिए। नाइन्थ में है, अगर आप नाइन्थ का देखेंगे तो कवर कर लेंगे, ठीक है। नाइन टेंथ में किसी में है पूरी लिस्टिंग इसकी, ठीक है। कौन सा जो है जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर कब बना, कैसे बना, ये सब जो है आ जाता है। इसमें इंडिया पर ज़्यादा फोकस रहेगा यहाँ पर, ठीक है। कोस्टल प्लेन्स इंडिया के, पेनिनसुलर प्लेन्स हो गया, कौन से पहाड़ कहाँ पर हैं, कौन सा सबसे सदर्न मोस्ट है, नॉर्दर्न मोस्ट कौन सा है, कार्डमम, जावड़ी, ये सब हिल्स जो है मतलब ऐसा पूछा जाता है। एनसीईआरटी से ही करेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। कोई भी कंपाइलेशन खरीदेंगे उसमें हमेशा ही तथ्यात्मक गलतियाँ होती हैं, तो अंत में एनसीईआरटी का ही आयोग मानता है आपका जो पुलिस बोर्ड है उसमें आप एनसीईआरटी का ही तथ्य लगाएंगे अगर वो ऑब्जेक्शन मांगेंगे तो ये जो है सबसे सही स्ट्रैटेजी रहेगी भूगोल के लिए। अब हमारे चैनल पर पूरी प्लेलिस्ट अवेलेबल है, मैं आपको शो कर दे रहा हूँ। देखिए study for civil services पर एनसीईआरटी क्लास वाइज पड़ी हुई है, आप इसको देख सकते हैं। हमने जैसे आपको बताया कि इसमें ट्रिक्स पूछी जाती हैं, तो ट्रिक्स का अलग से दिया है, कौन सा स्ट्रेट कहाँ पर है, कौन सा प्लेट्यू कहाँ पर है, ओशन करेंट्स कौन कौन से कहाँ पर हैं, वो सब यहाँ पर दिए हुए हैं, ठीक है। उसके अलावा ये क्लास वाइज दिया हुआ है, देखिए पार्ट टेन पार्ट वाइज आप इसमें ओपन करेंगे आपको मिल जाएंगे सारे। जैसे फिजिकल फीचर वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, अपवाह तंत्र वाला चैप्टर हो गया, ये इंपॉर्टेंट है। क्लाइमेट वाला छोड़ के जो है काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो जैसे वायुमंडल की परतों से एक क्वेश्चन लगातार आता है कि बताइए ओजोन कहाँ पर है, ट्रोपोस्फेयर में कि स्ट्रेटोस्फेयर में, सारे वीडियो यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। I S F R की रिपोर्ट, माउंटेन रेंजेस, ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ये सब यहाँ पर मिल जाएगा। तो नाइन्थ से इलेवेंथ आपको करना है, इलेवेंथ में भी सारी बुक नहीं करनी है। इलेवेंथ में जो आपका चैप्टर है अर्बनाइजेशन से रिलेटेड उसी से ज़्यादा आता है, फैक्ट पूछे जाते हैं, क्लब ऑफ रोम वगैरह कहाँ पर है, कौन सा पोस्टुलेट किसका है, ये सब, ठीक है। फंडामेंटल्स ऑफ ह्यूमन ज्योग्राफी के तीनों पोर्शन यहाँ पर करवाए गए हैं, लगातार इसी से आता है। जनगणना वाली बात हो गई सेंसस की, तो वो भी ज्योग्राफी इलेवेंथ का पार्ट है, वरना आपको कहीं ना कहीं सेंसस का मिल जाएगा। सेंसस का वीडियो हमारे यहाँ पर पड़ा हुआ है इंडिया सेंसस का, तो ये इंडिया का सेंसस आप यहाँ से देख लीजिएगा ये वीडियो, ठीक है। जनगणना और नगरीकरण भारत का आप देख लीजिएगा, यूपी का भी बताया, यूपी का आपको नहीं करना है, ठीक है। तो ये दो घंटे सत्ताईस मिनट का वीडियो, लेकिन इसमें इंडिया का पार्ट एक घंटे दस मिनट का ही है, ठीक है। तो इसको अगर आप कर लेंगे तो सारे क्वेश्चन हो गए। भूगोल में कुछ क्वेश्चन कंफ्यूजिंग जरूर होते हैं मैप आधारित, तो उनको छोड़ भी दें तो आप बारह क्वेश्चन यहाँ से निकाल लेंगे आराम से। अर्थव्यवस्था की बात कर लेते हैं, ये काफ़ी डाइवर्सिफाइड टॉपिक है, इसमें बहुत सारे फैक्ट भी हैं, बहुत सारे कॉन्सेप्ट भी हैं। कॉन्सेप्ट के लिए वीडियो सीरीज जल्द हमारे चैनल पर आने वाली है, आप कोई भी बुक मत लीजिएगा, अगर आप वेट कर सकते हैं तो वेट कर लीजिए। एनसीईआरटी इकोनॉमी इस तरीके से पढ़ाई जाएगी कि सारे के सारे एग्जाम वाले आप कर लें, हाई से हाई लेवल या वन डे एग्जाम। इसमें तथ्यपरक चीज़ें कौन कौन सी आती हैं कि आपसे घाटे पूछे जाते हैं, किस तरह के होते हैं, डेफिसिट्स, मौद्रिक नीति कौन कौन बनाता है, कितनी तरीके के होती हैं, आपके हेडक्वार्टर्स पूछ लेते हैं विश्व बैंक, आईएमएफ, उनकी संस्थाओं के। हरित क्रांति बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछ लेते हैं, ग्रीन रिवॉल्यूशन का क्या रोल है, किसने लाया, क्या हाई यील्ड वैरायटी सीड्स यहाँ पर यूज़ हुई थी, क्या उनका सिग्निफिकेंस है, कब कब हुआ था। तो सारे तथ्य आपको ग्रीन रिवॉल्यूशन के बारे में, भुगतान संतुलन, आईएमएफ के अध्यक्ष कौन है इस समय, विश्व बैंक के अध्यक्ष कौन है, और जो है एशियन डेवलपमेंट बैंक के अध्यक्ष कौन है, हेडक्वार्टर कहाँ पर है इनके, ये सब पता होना चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पर मैंने आपको बताया कि जैसे ज्योग्राफी का जो पोर्शन दिया हुआ है ना कि खनिज वाला, तो खनिज का डेटा पूछा जाता है कि नवीनतम आंकड़ों में सबसे ज़्यादा मैंगनीज किस प्रदेश में, सबसे ज़्यादा कोयला किस प्रदेश में है, भंडारण के आधार पर या उत्पादन के आधार पर। स्वास्थ्य इंडिकेटर जरूर पूछा जाता है, क्वेश्चन जरूर आएगा आपके एग्जाम में। आईएमआर जो है इंडिया का कितना है, नीति आयोग के हिसाब से लेटेस्ट आंकड़ों के अनुसार जो चाइल्ड मॉर्टेलिटी रेट कितनी है, टोटल फर्टिलिटी रेट कितनी है, दो टू पॉइंट टू है, ध्यान रखिएगा। ये सब सब मिल जाएगा आपको हमारे चैनल पर, ठीक है। इस पर एक सवाल जो है जरूर आएगा और कुल मिलाकर के आठ से दस सवाल अर्थव्यवस्था से पूछे जा सकते हैं।
अर्थव्यवस्था काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिफाइड है, हो सकता है current affairs के भी इसमें दो तीन क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। विज्ञान भी एक बहुत बड़ा पोर्शन है, यहाँ पर 20 सवाल आते हैं, इससे बायोलॉजी के करीब 12-13 क्वेश्चन होते हैं, 11 तक तो पक्का होते हैं। तो एनसीईआरटी से करेंगे ज़्यादा सही रहेगा, बाकी सारी किताबों का मैं नहीं देखता हूँ और मैंने नहीं पढ़ा हुआ है, उसमें डेटा गलत निकल आता है। इसमें आ, सारे नहीं पढ़ना है क्योंकि वैसे तो आप देखें इलेवन ट्वेल्थ की बुक बहुत बड़ी है। Study for civil services ने कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिहाज से जितने चैप्टर कवर करने जरूरी हैं एनसीईआरटी विज्ञान में, लेटेस्ट बुक्स जो आई हैं 2004 में, उनका पूरा वीडियो संकलित कर लिया 45 घंटे में। अगर आपने देख लिया तो यकीन मानिए आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। लोगों ने किए हैं अपने सारे क्वेश्चन पिछले एग्जाम में, डीएसएसबी में और सारे पीसीएस एग्जाम में हमारे उसी वीडियो से लगातार क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो अगर आपने कर लिया तो पर्यावरण के भी सारे तथ्य आप इसमें कर लेंगे, कोई आपको अलग से नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। जो ये बायोमैग्निफिकेशन, बायोक्यूमुलेशन वाले तथ्य होते हैं, जो है क्या होता है आपका ग्रीन मैन्योर, ग्रीन फार्मिंग, ये सब सब इसमें कवर हो जाएगा, ठीक है। या अगर आपने ध्यान से पढ़ लिया तो विज्ञान के कम से कम आप सत्रह क्वेश्चन, अठारह क्वेश्चन जरूर से जरूर सॉल्व कर लेंगे। तो इतना मटेरियल हमारे यहाँ पर अवेलेबल है वीडियो फॉर्मेट में, जिसने देख लिया वो कवर करेगा और आप देखिएगा रिजल्ट वाले दिन भी। अब इतना पढ़ने के बाद आपको रिवीजन भी करना है, तो अभ्यास आप कैसे करेंगे? आप कोई भी अगर आपके क्षेत्र में अच्छी आ रही हो प्रैक्टिस बुक्स तो आप उन्हें ले सकते हैं बिल्कुल, मैं किसी का नाम नहीं लूँगा वरना लोग बुरा मान जाते हैं कि हमारा नहीं लिया, या फिर कोई कहता है कि आप इंडोर्स कर रहे हैं। आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं हमारी ओरिजिनल टेस्ट सीरीज़, हमने किसी की उससे नहीं लिया हुआ है। हम जो चीज़ें मैंने बताई जैसे एनसीईआरटी साइंस से बताया, तो हमारी टेस्ट सीरीज़ में एनसीईआरटी साइंस के सवाल हैं, ठीक है। हमने एनसीईआरटी पढ़ने को आपको ज्योग्राफी से बताया, तो एनसीईआरटी ज्योग्राफी के सवाल हमारी टेस्ट सीरीज में देखने को मिलेंगे। अभी कितने टेस्ट आ चुके हैं अब देखेंगे चैनल पर, तीन प्रैक्टिस सेट, दो अपलोड हो चुके हैं, दो प्राइवेट में पड़े हैं, तो चार हमारे बन चुके हैं। हम करीब जो है आठ नौ दस तक आपको करवा देंगे। अगर इस पर बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा तो हम पंद्रह तक भी करवा देंगे, चाहे जितनी भी यहाँ पर मेहनत लगे। आप इन सेट्स को देखिए और अगर आपके इलाके पे आती हो कोई बुकलेट तो आप उसको मिलाइए कि इसमें कितना अंतर है। लोगों ने बस वही पुराने क्वेश्चन कॉपी पेस्ट किए और हमने नए कॉन्सेप्ट निकाले हैं और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन को यहाँ पर बनाया है। तो जो जो हमने आपको टॉपिक बताया वो टॉपिक आपको प्रैक्टिस के तौर पर इससे सौ सौ सवालों के सेट में मिल जाएंगे। पूरा जीएस और रीजनिंग मैथ्स का यहाँ पर इंक्लूड किया जाता है। इन सब विषयों को मिला दें तो करीब हम अस्सी क्वेश्चन तक पहुंच चुके हैं, जिसमें से हमने आपको करीब अड़सठ से सत्तर सही करने का रास्ता भी बता दिया है। अब बाकी चीज़ें बचती हैं आपकी रीजनिंग मैथ्स की। बिहार वालों की रीजनिंग मैथ्स काफ़ी मजबूत होती है, तो आपको करीब तेरह क्वेश्चन जो है रीजनिंग तक के देखने को मिल सकते हैं और पाँच या सात आपको मैथ्स के देखने को मिल सकते हैं। यही आपका सौ का आंकड़ा बन जाता है, ठीक है। ये सब प्रैक्टिस पर आधारित है। हमारे यहाँ पर एक सी सैट का वीडियो पड़ा हुआ है चैनल पर, आप उससे कर सकते हैं। वैसे आपको खुद से प्रैक्टिस करनी चाहिए। आप लगातार अपनी बुक से प्रैक्टिस करेंगे तो अच्छा स्कोर कर ले जाएंगे और अपना जो है स्थान यहाँ पर सुनिश्चित कर लेंगे जो लोग शारीरिक दक्षता क्षमता में उत्तीर्ण होंगे, ठीक है। छः गुना लोग यहाँ पर लिए जाएंगे जितनी वैकेंसीज हैं। निगेटिव मार्किंग है, इस वजह से अच्छे से आप ध्यान रखिएगा अटेम्प्ट करते समय।
वैसे तो कंपलसरी पेपर जो हिंदी का है, जो क्वालिफाइंग पेपर है, जिसमें आपको तीस स्कोर करने हैं सौ में से, तीस में से मतलब तीस सवाल सही करने हैं सौ में से, आप कर सकते हैं आसानी से, आप बुक ले सकते हैं। अगर आपकी कॉन्सेप्ट भी कमज़ोर हैं तो आप ये वाला हमारा वीडियो देख सकते हैं। इसमें सारे के सारे कॉन्सेप्ट क्लियर कर लिए गए हैं। इक्कीस घंटे का थोड़ा सा बड़ा वीडियो है क्योंकि इसको हमने यूपी के लिहाज से बनाया, यूपी में हिंदी टफ आती है थोड़ी। तो अगर आपने ये कर लिया तो आप क्वालिफाइंग पेपर यहाँ से क्वालिफाई अपना कर लेंगे। तो इतना हमने कोर्स दे रखा है, आराम से सभी क्वालिफाई कर सकते हैं। जिनको भी लगता है कि ठीक नहीं है, आप वीडियो देखिए और बाकी लोगों को कंपेयर कर सकते हैं। स्टडी फॉर सिविल सर्विस के चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ पर बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। हमारे जो बिहार एस आई के मॉक आ रहे हैं उनको लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, जिससे और भी हम बनवाने को मोटिवेट हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपलोड कर सके। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।